hello guys तो आज की इस वीडियो में जो है मैं फिर से Betta breeding कैसा करना है वो बताने वाला हूँ। तो परसों जो है अपन को हेलबॉय I mean हेलबॉय लाए थे अपन और आज जो है इनको ब्रीडिंग करने वाला हूँ मैं और इन लोग को जो है अभी तक मैं एक थ्री टू फोर डेज़ कुछ ग्रूम किया हूँ और three to four days groom करने के बाद जो है डायरेक्टली ब्रीडिंग को डाल दे रहा हूँ। और अपना ये जो ब्रीडिंग का मेथड है, ये इंट्रोडक्शन मेथड कुछ भी नहीं रहता, डायरेक्ट डायरेक्ट अटैक रहता। बोले तो इसको मेल को फीमेल को इंट्रोडक्शन कुछ भी नहीं बताते अपन, डायरेक्ट मेल फीमेल को एक ही बार एक टब में छोड़ देते हैं, ब्रीडिंग की बॉक्स में छोड़ देते हैं अपन। तो ये हेलबॉय इंडोनेशिया का हेलबॉय ये है और इसका इम्पोर्टेशन प्रोसेस जो है अभी नेक्स्ट सेपरेटली अभी एक वीडियो बनाता हूँ, ये तो ब्रीडिंग का वीडियो है। तो ये देखिए पीछे का जो है फीमेल है और सामने का जो है मेल है। ये जो रेड है ये एकदम थिक बोले तो थिक रेड वाला हेलबॉय ये है। नॉर्मली ऐसा जो है इंडिया में नहीं मिलेगा आपको, आई मीन इंडिया में ब्रीड हुए तो इतना डार्क नहीं रहेगा, वो बोलना चाह रहा हूँ मैं। तो इसमें देखिए ऑलरेडी वाटर स्टोर करके रखे सो हूँ मैं एक थ्री टू फोर डेज़ पहले, और इसमें जो है फ्रेश वाटर है, थोड़ा बहुत फ्रेश वाटर इसमें डाल लेना है अपन, वो जो ब्रीडिंग की बॉक्स है उसमें डाल लेना है। तो ये अपना पुराना कोई गैलेक्सी का पेड़ है, आई मीन होम रेट्स है तो भी, वो लेफ़्ट का जो है मेल फ्रेंड का है और ये जो है मेरा है, मेरा होम रेट था वो फीमेल। एंड uh, अब उसमें फ्रेश वाटर डाल लेके जो है डायरेक्टली मेल फीमेल को छोड़ लेते हैं अपन। तो ये देखिए इसमें जो है मेल फीमेल को छोड़ दिया मैं ऑलरेडी। तो थोड़ा बहुत आलमंड लीफ डाल लिया और वो जो है मनी प्लांट का लीफ है, और मनी प्लांट के लीफ क्यों बोले तो उसके नीचे जो है बबल नेस्ट लगाने के वास्ते ऊपर जो सपोर्ट के सर का बबल्स नहीं फुटना बोल के। तो अब ओल्ड वाटर और न्यू वाटर क्यों मिक्स किया बोले तो मैं, ओल्ड वाटर में जो है बबल नेस्ट बहुत अच्छा टिकता है और न्यू वाटर में जो है बबल नेस्ट जल्दी बना पाता है मेल। न्यू वाटर से जो है मेल को थोड़ा बहुत अच्छा फील होके जो है बबल नेस्ट अभी अच्छा बनाएगा वो, बोलते तो क्वांटिटी ज़्यादा बनाएगा, तो इसकी वजह से जो है ऐसा डाला। और आप ब्रीडिंग करते सो पहले मेल फीमेल को अच्छा देख लेना आप, बोले तो एक्टिव है नहीं है वो देख ले जो देख ले के जो है ब्रीड करना है। दो भी वीक है तो एक भी वीक है तो ब्रीडिंग नहीं होगा, वो तो गारंटी है। तो ऑलरेडी एक दिन हो गया हमें छोड़ के, तो उसका नेक्स्ट डे का बता रहा हूँ मैं। तो ये देखिए बबल नेस्ट तो ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है और ये एक नेक्स्ट डे के बाद में बता रहा हूँ मैं, डायरेक्टली छोड़ देने के बाद नेक्स्ट डे में बता रहा हूँ मैं। तो ये देखिए ऐसा है बबल नेस्ट तो अभी। और इसके बाद में जो है नाइट का व्यू बताता हूँ मैं। तो ये देखिए ये नाइट टाइम देखा हूँ मैं एक ट्वेल्व या वन ओ क्लॉक को। तो ज़्यादातर अपन डिस्टर्ब नहीं करना है, तो ऑलरेडी एक ले कर दिया है फीमेल। तो अभी अभी ये टाइम पे जो है मैं फीमेल को नहीं निकाल सकता हूँ, तो उसके लिए जो है मैं कल मॉर्निंग निकालने वाला हूँ फीमेल को। और एग लगाने के बाद जो है फीमेल को निकाल देना है। बबलनेस देख सकते हैं एकदम बहुत थिक बोले तो थिक हो गया है, और ऐसा बबलनेस जो है ज़्यादातर नहीं फूटेगा।
Normally plain single layer bubble nest है बोले तो फूट जाएगा, ऐसा बबल नेस्ट जो है, ऐसा इतना थिक बबल नेस्ट जो है नहीं फूटेगा। तो ये मॉर्निंग का व्यू है, नेक्स्ट डे मॉर्निंग। तो अपन को जो है एग लगाने में जस्ट वन डे लिया है। आज अपन छोड़े तो कल नाइट में एग दे दिया उन्हें। तो परसों मॉर्निंग जो है अपन निकाल दिए दिए निकाल दिए फीमेल को। और अब अब जो है आ, मेरे ख्याल से तो इसमें का फीमेल ऑलरेडी मैं निकाल दिया हूँ। इसमें अभी अभी बेटा फ्राइज हैच हो रहे थे तो ये टाइम पे फीमेल निकाल दिया हूँ मैं। और फीमेल निकालने के बाद जो है नेक्स्ट डे नेक्स्ट डे नहीं नहीं बोले तो उसके दो दिन के बाद जो है बच्चे हैच होना स्टार्ट होते हैं। तो ये टाइम पे जो है बच्चे ऑलरेडी थोड़ा बहुत हैच हो चुके हैं और उन लोग की कलर भी थोड़ा बहुत ब्लैक हुआ है। और मेल को कब निकालना बोले तो आप जब बच्चे ब्लैक कलर के हो जाएँगे तभी निकालना है, जब बच्चे वाइट कलर के रहेंगे तब नहीं निकालना है, क्योंकि वो अभी गार्डिंग करते रहेगा मेल। तो ये टाइम आप ज़्यादातर उसको डिस्टर्ब कर दिए बोले तो बच्चों को उन्हें खा लेगा, आप डिस्टर्ब नहीं करना है, बार बार को नहीं देखना उसको। और ब्रीडिंग करते को ब्रीडिंग के वाटर में अपन तो सॉल्ट या कुछ भी नहीं डाले, कुछ भी कहीं को नहीं डाला बोले तो मैं बच्चों को जो है ब्रीडिंग के बाद मैं शिफ्ट कर देने वाला हूँ। तो उसके वजह से जो है कुछ भी नहीं डाला हूँ मैं। बड़े टब में जो बड़े टब है अपन अपन ऑलरेडी रेडी करके रख रहे तो उसमें पूरा रेडी कर लेके रख लेता हूँ मैं। वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा मैं वो बच्चों को ट्रांसफ़र करने का जब। तो मेल को ऑलरेडी मैं टैंक में ट्रांसफ़र करके जो है फ़ीड दिया था, तो उन्हें ब्रीडिंग बॉक्स में से जब मैं निकाला हूँ थोड़े बच्चे उन्हें मुँह में ले लिया और फूड डालने के बाद जो है छोड़ दिया है टैंक में। तो ये देख सकते हैं थोड़े बच्चे एक फोर या फाइव कुछ बच्चे छोड़ दिया था इन्हें मुँह में से, तो एकदम अच्छा मिलता है ये, बच्चों को अच्छी तरह केयर कर रहा था। तो देखिए बच्चे अभी I mean straight straight swim कर रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं, अपन ऑलरेडी उसको डिस्टर्ब कर दिए तो इसकी वजह से जो है मैं निकाल दिया हूँ, नहीं तो उन्हें बच्चों को खा लेता था अब तक। तो इसके लिए जो है अपन निकाल लिए और फीमेल को तो अपन दो दिन पहले ही निकाल दिए थे। और ये फ्राइज़ को जो है फर्स्ट फीड पैरामीशिया में मिलेगा, जो अपन आलमंड लीफ डाल दिए थे उससे ही उनको फर्स्ट फर्स्ट फीड मिल जाएगा एक एक टू या थ्री डेज़ तक। फ्री स्विमिंग हुए तक उसको कुछ उन्हें खाना चाह रहा तो उसको फूड तो मिल जाएगा उसमें। और जब फ्री स्विमिंग हो जाएंगे उसके नेक्स्ट डे जो है अपन दूसरे टब में शिफ्ट कर देते हैं। वो शिफ्टिंग का जो है नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा मैं। तो ये है गाइस ब्रीडिंग का फुल प्रोसेस। देखिए फीमेल को कुछ भी डैमेज नहीं हुआ। तो चलो, thanks for watching.